हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है constructor and destructor. ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है जिसमें हम देखेंगे कि constructor क्या होता है और destructor क्या होता है। तो हमने लिखा what is constructor and destructor, explain with example. इसमें हम एग्जाम्पल भी देखेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं constructor क्या होता है। तो हम constructor में पहला पॉइंट लिखेंगे, मैं पॉइंट वाइज लिख रहा हूँ। तो लिखेंगे constructor is a special type of function. Constructor एक स्पेशल टाइप ऑफ फंक्शन है जो कि क्या होता है, which has the same name as the class name. Class का नेम जो रहेगा वही हमारा constructor का नेम रहेगा और ये एक स्पेशल टाइप ऑफ फंक्शन होता है। यही होता है हमारा constructor, क्योंकि जब भी हम constructor बनाते हैं तो हम फंक्शन का एक सिंबल देते हैं, इसीलिए हमने लिखा it is a special type of function which has the same name as the class name. तो ये हो गया हमारा पहला पॉइंट constructor का। तो हम देख लेते हैं कि दूसरा पॉइंट क्या होगा। तो हम लिखेंगे constructor is being automatically call at the time of object declaration. यानी जब हम क्लास का ऑब्जेक्ट डिक्लेयर करेंगे तो constructor ऑटोमेटिकली कॉल हो जाएगा, यानी ऑब्जेक्ट डिक्लेयर करते ही हमारा constructor कॉल हो जाएगा। तो वही हमने यहाँ पे लिखा constructor is being automatically call at the time of object declaration. मैं एक एग्जांपल भी बताऊंगा आपको प्रोग्राम करके। उसके बाद अब हम थर्ड पॉइंट देखते हैं constructor का। तो थर्ड पॉइंट क्या होगा, तो हम लिखेंगे the return type of constructor is the class type. यानी क्लास का जो रिटर्न टाइप होगा वही हमारा constructor का भी रिटर्न टाइप होगा। तो वही हम यहाँ पे लिख रहे हैं, the return type of the constructor is the class type. तो ये हो गया हमारा constructor, what is constructor. अब हम देखेंगे कि destructor क्या होता है। तो अब हम लिखेंगे destructor के बारे में। Destructor same like constructor, but destructor क्या करता है, वो constructor द्वारा क्रिएट किए गए ऑब्जेक्ट को डिस्ट्रॉय करता है। यही होता है destructor. तो चलिए हम जान लेते हैं कि destructor क्या होता है। तो हम लिखेंगे destructor is a special member function, यानी destructor भी एक स्पेशल मेंबर फंक्शन है। वही हमने यहाँ पे लिखा that is executed automatically, ये भी ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट होता है। तो वही हम यहाँ पे लिखे, destructor is a special member function that is executed automatically, जो कि हमने constructor में भी आपको बताया था। तो आगे हम लिखेंगे destructor में, when an object is destroyed that has been created by the constructor, यानी जब constructor ऑब्जेक्ट क्रिएट करता है तो इसे डिस्ट्रॉय करता है destructor. तो वही हम यहाँ पे लिखे, तो हम लिखे destructor is a special member function that is executed automatically. When an object is created by the constructor, destructor destroy the object of the constructor. तो ये हो गया हमारा पहला पॉइंट destructor का। तो चलिए अब हम जान लेते हैं कि destructor का सेकंड पॉइंट क्या होगा। तो हम लिखेंगे destructor are used to deallocate the memory, यानी ये वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है destructor का। अगर आपसे कोई पूछता है कि destructor क्या होता है, तो destructor का एक ही काम होता है कि मेमोरी को डीएलोकेट करता है जो कि constructor क्रिएट किया है at a time of object declaration. तो वही हम यहाँ पे लिख रहे हैं, destructor are used to deallocate the memory that has been allocated for the object by the constructor. यानी constructor के ऑब्जेक्ट द्वारा जो हमने मेमोरी क्रिएट किया था उसे डी एलोकेट करता है destructor, इसीलिए इसका नाम है destructor. तो ये हो गया हमारा सेकेंड पॉइंट destructor का, जो कि हमने आपको बताया। तो destructor क्या करता है, एक मेंबर फंक्शन है जो कि constructor द्वारा क्रिएट किए गए मेमोरी को डिस्ट्रॉय करता है। और इसका यूज़ क्या है, ये डीएलोकेट करता है मेमोरी को जो कि constructor ऑब्जेक्ट डिक्लेरेशन के टाइम क्रिएट करता है। तो चलिए अब हम थर्ड पॉइंट देख लेते हैं destructor का। तो हम लिखेंगे a destructor declaration should always begin with the tilde sign. ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है destructor का। destructor का जो भी बिगिनिंग होता है वो हम टिल्डे साइन से करते हैं, यानी जब भी हम destructor बनाएंगे प्रोग्राम में तो उससे पहले हम एक टिल्डे साइन का यूज़ करेंगे। वो क्या होता है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। ये होता है हमारा टिल्डे साइन, यानी जब भी आप destructor बनाएंगे तो आपको ये टिल्डे साइन देना पड़ेगा। और ये क्या करता है, मेमोरी को डी एलोकेट करता है, जो कि मैं पहले ही बता चुका हूँ कि constructor के मेमोरी को डी एलोकेट करता है destructor. तो ये हो गया हमारा थर्ड पॉइंट ऑफ destructor.
तो चलिए मैं एक एग्जाम्पल के ज़रिए देख लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे बेसिकली constructor और destructor दोनों का एग्जाम्पल एक ही में कंबाइन करके बताऊँगा। तो मैंने लिखा है example of constructor and destructor. तो मैं प्रोग्राम बना रहा हूँ, तो उसके लिए मैंने हेडर फाइल डिक्लेयर करा #include iostream.h। उसके बाद अब हम लिखेंगे #include conio.h। ये दो हेडर फाइल है जो कि C language में यानी C++ language में हम यूज़ करते हैं। उसके बाद हम क्लास बनाएंगे। तो हम क्लास बनाए टेस्ट नाम का। उस क्लास के अंदर हम पब्लिक में constructor को लिखेंगे, यानी हमारा जो क्लास नेम है constructor नेम सेम है। और हमने पहले ही आपको बताया था स्पेशल टाइप का फंक्शन होता है constructor. तो देखिए हमने constructor बनाया और उसके बाद फंक्शन का सिंबल दिया। उसके बाद constructor के अंदर हमने एक n नाम के वेरिएबल के अंदर 10 वैल्यू असाइन कर दिया और उसे प्रिंट कर दिया। तो हमारा constructor का काम हो गया। अब हम destructor बनाते हैं। destructor का नेम भी सेम होता है क्लास नेम का जैसा, और जिसे हम टिल्डे सिंबल से दिखाते हैं। तो हम destructor बनाने से पहले वहाँ पे टिल्डे का साइन देंगे, यानी वो साइन बताएगा कि ये हमारा destructor है। तो इसके अंदर हम मैसेज दे देते हैं सी आउट में ऑब्जेक्ट डिस्ट्रॉयड, यानी ये वो ऑब्जेक्ट डिस्ट्रॉय करेगा जो कि constructor क्रिएट करेगा। तो ये हमने क्लास को बंद कर दिया। तो हम वॉइड मेन के अंदर यहाँ पे क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे। तो हम वॉइड मेन के अंदर क्लास का नेम लिखेंगे। तो हमने लिखा टेस्ट, और जैसे ही हमने इसका एक ऑब्जेक्ट बनाया वो भी constructor और destructor ऑटोमेटिकली कॉल हो गया, जो कि मैंने आपको पहले ही डेफिनेशन में बता दिया है। तो यहाँ पे दोनों कॉल हो गया, constructor और destructor. तो यहाँ पे जो भी वैल्यू constructor लेगा और जो भी मेमोरी constructor एलोकेट करेगा, destructor उसे डी एलोकेट कर देगा। तो चलिए अब हम जान लेते हैं कि constructor का टाइप कितना होता है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे there are three types of constructor. इसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा नेक्स्ट वीडियो कि constructor का क्या क्या टाइप होता है, डिटेल में हम उसके बारे में जानेंगे। यहाँ पे हम सिर्फ जान लेते हैं कि टाइप ऑफ constructor क्या होता है। तो पहला होता है default constructor, और दूसरा होता है पैरामीटराइज्ड constructor, और third one is copy constructor. यानी तीन constructor होते हैं, डिफ़ॉल्ट, पैरामीटराइज्ड, कॉपी। इन तीनों के ऊपर हम एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे जिसमें हम एग्जाम्पल के साथ देखेंगे कि default constructor क्या होता है, पैरामीटराइज्ड constructor क्या होता है और कॉपी constructor क्या होता है। तो यहाँ पे हमने जाना what is constructor, what is destructor and types of constructor.
हमने एग्जाम्पल भी देखा यहाँ पे एक। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए हम यहाँ पे एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो उसके लिए हमने हेडर फाइल डिक्लेयर करा, उसके बाद हमने क्लास बनाया। हमारा क्लास का नाम है ए। उस क्लास के अंदर हमने constructor और destructor दोनों को बनाया हुआ है। तो उसके लिए हमने पहले एक इंट नाम का डेटा टाइप बनाया जिसमें हमने n variable लिया। उसके बाद हम constructor में उस n नाम के वेरिएबल में 10 वैल्यू असाइन किया और उसे प्रिंट कर दिए। तो ये हो गया constructor. और destructor में हमने मैसेज दिया destroyed object created by constructor. तो वॉइड मेन के अंदर जैसे ही हम क्लास का नेम लिखेंगे और ऑब्जेक्ट डिक्लेयर करेंगे तो constructor destructor ऑटोमेटिकली कॉल्ड हो जाएगा। जैसे ही हम ऑब्जेक्ट OB लिखेंगे तो हमारा constructor destructor कॉल होगा। तो उसके लिए सबसे पहले constructor कॉल होगा, उसके बाद जो भी मेमोरी constructor एलोकेट करेगा destructor उसे डी एलोकेट कर देगा। उसके बाद हमने एक और ऑब्जेक्ट बनाया है OB1, इसके लिए भी दोनों कॉल होगा। तो यहाँ पे हमें दो वैल्यू मिलेगा क्योंकि हमने दो ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है, तो हमें 10 10 2 टाइम्स मिल गए। और अगर आपको ऑब्जेक्ट का आउटपुट देखना है तो यहाँ पे आपको साइड में विंडो में जाना है और आउटपुट में जाना है। तो उसके लिए आपको यहाँ पे मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ destroyed object 10, destroyed object 10, यानी जो constructor मेमोरी लिया हुआ था उसे डिस्ट्रॉय कर दिया। वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए। Thank you friend.